So hello everyone, welcome to Lavania classes. और आज हम पढ़ने वाले हैं कि एक अलजेब्रा इक्वेशन के पेयर का सोल्यूशन आखिर कैसे फाइंड करते हैं, इसके लिए क्या-क्या मेथड्स हमारे कोर्स में दिए हुए हैं और एक एक एग्जांपल के साथ मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा पूरा प्रोसेस अच्छे से। वीडियो को एंड तक देखिएगा, तीनों मेथड आप बिल्कुल अच्छे से सीख जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और लाइक कीजिएगा वीडियो को और साथ ही में बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको फ्यूचर में भी और अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ठीक है, तो एक अलजेब्रा के इक्वेशन का जो पेयर रहता है अगर वो कंसिस्टेंट है, यानी कि अगर हम उसका सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं तो हम इसके लिए थ्री मेथड्स यूज़ कर सकते हैं। एक तो Elimination Method है, एक सब्स्टिट्यूशन मेथड है और एक Cross Multiplication Method है। आप जब तीनों मेथड सीख जाएंगे तो आप पर्सनली भी फाइंड करेंगे कि Elimination Method तीनों में से सबसे सिंपल टू यूज़ होता है, लेकिन पेपर में ये नहीं रहता है कि आपको रैंडम मेथड लगवाया जाए। आपको इक्वेशन अगर दो नंबर में सॉल्व करवाएगा तो क्वेश्चन पेपर में आपको स्पेसिफिकली मेंशन करके दिया जाएगा कि आपको कौन सा मेथड यूज़ करना है। इसलिए हर एक बच्चे को तीनों मेथड्स बहुत अच्छे से आने चाहिए और कोई भी ऐसा मेथड नहीं आपको जो स्किप करना है। तो शुरू करते हैं। पहला मेथड जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वो है आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड। और सब्स्टिट्यूशन मेथड के अंदर यार मिनट पेन कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है, तो लेट्स टेक ग्रीन पेन। ठीक है, तो सब्स्टिट्यूशन मेथड के अंदर आपको तीन स्टेप फॉलो करना है। पहला स्टेप क्या है कि you have to find the value of one of the variable from an equation. एक इक्वेशन को आपको जिस तरीके से रीअरेंज करेंगे कि आपको दो में से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल लेनी है। देन आपको क्या करना है, substitute the value in other equation. उसकी वैल्यू निकाल के जो दूसरा इक्वेशन है उसमें उसकी वैल्यू को पुट कर दीजिएगा। ऐसा नहीं कि उसी में पुट कर दो, पहले में से वैल्यू निकालो दूसरे वाले में पुट करो। पहले देख लो कि कौन से इक्वेशन में से वैल्यू निकालना आसान है, ठीक है। देन आपको क्या करना है कि सॉल्व करना है आपको to get the equation of the other variable. आपको वैल्यू वहाँ पुट करनी है और दूसरे वाले की वैल्यू आपकी अपने आप निकल आएगी। देन आपको क्या करना है, वो निकली हुई वैल्यू दोनों में से किसी भी इक्वेशन में लगा दीजिए, आपको पहला वेरिएबल भी मिल जाएगा और दोनों वेरिएबल्स की वैल्यू मिलते ही आपको सॉल्यूशन मिल चुका है। तो एग्जाम्पल अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो मैंने दो इक्वेशन ले रखी हैं, y minus two x equals one पहला इक्वेशन, और दूसरा इक्वेशन ले रखा है x plus two y equals twelve. तो दोनों इक्वेशन में से अगर मैं वैल्यू निकालना चाहूँ तो पहले इक्वेशन में से y की वैल्यू मैं बहुत ही आसानी से निकाल सकता हूँ। तो मेरी y की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू एक्स को आर एच एस की तरफ मूव कराएंगे, वैल्यू आएगी y equals to two x plus one. Value आ गई आपकी। अब क्या करेंगे, इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर टू में आप ले जाके पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ देखो मैंने रेड कलर में वैल्यू पुट कर रखा है इस इक्वेशन में, y की जगह two x plus one, bracket open करूंगा, आएगा x plus four x plus two equals to twelve. फिर तो जोड़ूंगा, फिर और फर्दर सॉल्व करने के बाद मेरा आ जाएगा फाइव एक्स प्लस टू बराबर ट्वेल्व, टू को आर एच एस की तरफ मूव करेंगे आएगा five x equals to ten और एक्स की वैल्यू आ जाएगी finally ten upon five equals to two. तो यहाँ से मुझे एक्स की वैल्यू मिल चुकी है और अब मुझे करना क्या है, वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इक्वेशन नंबर वन में अगर मैं क्या डाल दूँ, एक्स की वैल्यू पुट कर दूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा y is equals to two into two plus one. मैंने इक्वेशन नंबर वन में पुट ना करते हुए जो वाई की वैल्यू निकाली थी उसके अंदर एक्स की वैल्यू पुट कर दी, तो क्या आंसर आ गया टू टू ज़ा फोर प्लस वन यानी कि फाइव। तो मुझे x मिल गया टू और y मिल गया फाइव, यानी मेरा सोल्यूशन हो गया टू कॉमा फाइव। ठीक है, तो hence it is the desired solution of the given equation finded by the substitution method. ठीक है, आप इसी को आप दोनों बाकी के मेथड जब सीख जाएंगे तो उनसे भी सॉल्व करके देख लेंगे। तो ये आपको करना है, it's your homework. Next thing is elimination method. जल्दी जल्दी कवर करते जाते हैं, क्वेश्चन आपको बहुत सारे करने हैं इनके ऊपर, मुझे भी बहुत सारे क्वेश्चन कराने हैं इनके ऊपर। तो दूसरा जो मेथड है वो है Elimination Method. Elimination Method में जो आपका पहला स्टेप रहता है वो है make the coefficient of any variable equal in both equations. आपको क्या कराना है, दोनों इक्वेशन देखिए और उसमें कोई सा एक वेरिएबल या तो एक्स या तो वाई, उनकी वैल्यू को आप बराबर करा दीजिए। दोनों इक्वेशन में अगर आपका एक में टू एक्स है एक में फोर एक्स है, तो आप पहली इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई करके उसको भी फोर एक्स बना लीजिए। यानी आपको पहले कोई एक वेरिएबल दोनों इक्वेशन में इक्वल करना है। देन आपको क्या करना है स्टेप टू में, ऐड और subtract to eliminate the variable. जो वेरिएबल आपने इक्वल किया है उसको या तो माइनस कर दीजिए दोनों इक्वेशन को तो वो कट जाएगा, और अगर एक में प्लस का और एक में माइनस का है तो ऐड कर दीजिए तो भी खुद ब खुद कट जाएगा। तो आपको उसको काट लेना है। वेरिएबल जैसे ही कट जाएगा तो आपके पास तो आपके पास दूसरे वेरिएबल की वैल्यू मिल जाएगी, और दूसरे वेरिएबल की वैल्यू आपको जैसी मिल जाएगी तो आप उससे पहले वेरिएबल की वैल्यू भी सब्स्टिट्यूशन मेथड की तरह ही पुट करके निकाल सकते हैं। क्वेश्चन अगर मैं आपको बताऊं तो मेरे पास एक इक्वेशन है x plus two y equals to eight और दूसरा इक्वेशन है two x minus three y equals to two. अब ये दोनों ही इक्वेशन में मैं देख सकता हूं कि इधर तो x है और इधर टू एक्स है। तो मैं पहली इक्वेशन में मल्टीप्लिकेशन करूंगा टू का और वो बन जाएगी मेरी two x plus four y equals to sixteen. इसके नीचे दूसरी इक्वेशन लेके आऊँगा, वो है two x minus three y equals to two, और क्योंकि इनमें दोनों ही sign two x two x same है तो मैं सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो मेरा टू एक्स से टू एक्स कैंसिल हो जाएगा, four x plus three y आएगा मेरा seven y, sixteen minus two आएगा मेरा फोर्टीन, वाई आ जाएगा फोर्टीन डिवाइडेड बाई सेवन यानी कि टू। ये वाई की वैल्यू मैं ले जाके सीधे पुट कर दूंगा इक्वेशन नंबर वन में, और जैसे ही मैं इसको वहां पर ले जाके पुट करूंगा आंसर आएगा मेरा x plus two times two equals to eight, यानी कि x plus four equal to eight. यहाँ पर इक्वेशन आई x plus four equals to eight, जब एट में से फोर माइनस करूंगा तो आंसर आएगा मेरा यहाँ पर, थोड़ी मिस्टेक हो गई यहाँ पर, X is equals to four, तो फोर हो जाएगा मेरा x की वैल्यू। तो x आ गया मेरा फोर, y आ गया मेरा टू और यही होगा मेरा desired solution of the pair of equation. तो Elimination आप सीख गए होंगे, क्वेश्चन बाकी करिएगा, फिर भी डाउट आए तो मुझे पिंग कर दीजिएगा comment section में, मैं आपके लिए हमेशा रेडी बैठा हूँ। अगली चीज़ देखते हैं जो है Cross Multiplication Method। अब Cross Multiplication Method जो है वो सबसे लेंथी पड़ता है, इसमें कैलकुलेशन सबसे ज़्यादा पड़ती है, लेकिन इस मेथड की खासियत ये है कि आप इससे बिना दिमाग लगाए कोई सा भी क्वेश्चन सिर्फ कैलकुलेशन से सॉल्व कर सकते हैं। बाकी मेथड में आपको vaariables बराबर करने हैं या सब्सटीट्यूशन करना है, यहाँ पर आपको सिर्फ फॉर्मूला को फॉलो करना है। तो पहले मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ। फॉर्मूला ये रहेगा मेरा कि मेरे पास दो इक्वेशन है, मान लीजिए एक मेरी है a one x plus b one y plus c one equals to zero और दूसरी मेरी है a two x plus b two y plus c two equals to zero. अगर मेरे पास ये दो इक्वेशन है और इसमें जो मेरे कोफिशिएंट्स हैं वो हैं a one b one c one और a two b two c two, तो मैं देखना चाहता हूँ कि मुझे इसको कैसे सॉल्व करना है। तो पहला काम क्या है, आप कुछ इस तरीके से ये तीन लिख लेंगे, ये तीन पार्ट्स आप इक्वेट कराएंगे। एक में आप x लेंगे न्यूमरेटर साइड में, एक में आप, एक में आप y लेंगे और एक में आप वन लेंगे। ठीक है, y के साथ आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है जो कि है y आपका हमेशा माइनस का रहेगा। ठीक है, आपको y कैसा लेना है, माइनस का। ये आपकी एक मिस्टेक को बचाने के लिए हम करते हैं, यहाँ पर आप y माइनस का ले लीजिए। अब जब आप x लिख रहे हैं तो x के नीचे जो डिनोमिनेटर आएगा उसमें x के कोफिशिएंट नहीं आएंगे, वहाँ पर क्या आएंगे, एक तो y के कोफिशिएंट और एक आपके कांस्टेंट टर्म्स यानी बी वन बी टू और c one c two. Y के नीचे आपके y के कोफिशिएंट नहीं आएंगे, क्या आएंगे, a one a two c one c two. One के नीचे आपके कांस्टेंट टर्म्स नहीं आएंगे, वहाँ आएंगे आपके a one a two b one b two. अब क्या करना है आपको, इनमें Cross Multiplication लगाना है और बीच में आपको माइनस कर देना है। तो b one into c two minus b two into c one, यानी b one into c two minus b two into c one. ऐसे ही वहाँ पर क्या हो जाएगा, a one into c two minus a two into c one, और तीसरे में क्या हो जाएगा, a one into b two minus a two into b one. तो ये आपको तीन पार्ट्स मिल जाएंगे तीनों के नीचे, और या तो आप इसको लर्न कर लीजिए, टफ पड़ेगा, या फिर आप ये मेथड सीख लीजिए और इसको नंबर्स के साथ अप्लाई कर दीजिए। कैसे, ऊपर वाली ही इक्वेशन अगर मैं इस मेथड से सॉल्व करना चाहूँ तो मुझे क्या देखना है कि पहला इक्वेशन था मेरा x minus two y minus eight equals to zero और दूसरा इक्वेशन था मेरा two x minus three y minus two equal to zero. अब मैं क्या करूँगा, x के नीचे मैं कोफिशिएंट लिखूंगा टू माइनस थ्री और minus eight minus two, x के कोफिशिएंट छोड़ के। माइनस वाई के नीचे मैं कोफिशिएंट लिखूंगा वन टू और माइनस एट माइनस टू, और वन के नीचे मैं कोफिशिएंट लिखूंगा वन टू और टू माइनस थ्री। फिर मैं Cross Multiplication लगाऊंगा, टू टाइम्स, रेड पेन ले लेते हैं, टू टाइम्स माइनस टू यानी माइनस फोर, फिर minus three times minus eight twenty four, और बीच में किसका साइन आ जाएगा आपका माइनस का। ऐसे ही आपका one two are minus two and two times minus eight are minus sixteen, बीच में किसका साइन आ जाएगा माइनस का। ऐसे ही आपका one minus three times minus three और टू टू चार फोर, और बीच में किसका साइन आ जाएगा आपका माइनस का। अब minus four minus twenty four is minus twenty eight. ऐसे ही माइनस टू प्लस सिक्सटीन क्या हो जाएगा आपका फोर्टीन, और माइनस थ्री माइनस फोर क्या हो जाएगा आपका माइनस का सेवन। अब आपका काम क्या रहेगा, इसके बाद का काम को ये करना है कि x वाला पार्ट आपको इक्वेट कर देना है इस टर्म के। तो क्या हो जाएगा आपका x is equals to twenty eight आपका दूसरी तरफ पहुंच जाएगा, तो हो जाएगा x is equals to minus twenty eight upon minus seven, जिसकी वैल्यू आपकी क्या आएगी निकल के फोर। ऐसे ही आपका फिर आपको क्या करना है, इसके बाद, इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको फिर से इक्वेट कर लेना है y वाले टर्म को और इस वन वाले टर्म को। इसमें अभी आप देख सकते हैं फोर्टीन उधर पहुंच जाएगा और ये क्या हो जाएगा minus fourteen upon minus seven, और ये वैल्यू आपको कितनी निकल के आ जाएगी टू, यानी यहाँ पर भी x कितना आया फोर, y आया आपका टू। तो ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं x और y दोनों की वैल्यू। सॉल्यूशन हो जाएगा यहाँ पर भी फोर कॉमा टू। ठीक है, तो आप ये भी कैलकुलेशन निकाल चुके हैं। तीनों मेथड अगर आप फॉलो करना सीख गए तो आपके टू या थ्री मार्क्स पेपर में अच्छे से सिक्योर हो चुके हैं, क्योंकि कोई ना कोई क्वेश्चन कहीं ना कहीं किसी चैप्टर में तो आपको सॉल्व करनी ही पड़ेगी। तो इसको अच्छे से सीख लीजिए। लगभग लगभग दस एग्जाम्पल आप इसके लगा के देखिए, तीन चार तीन चार हर पार्ट के आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे। ठीक है, तो अगर आपको सॉल्यूशन अच्छे से समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, और comment section में बता दीजिएगा कि आपको कैसा लगा एक्सप्लेनेशन। आगे नए कंटेंट के लिए मुझे बता दीजिए कि मैं क्या लेके आऊँ आपके लिए, और ऐसे ही पढ़ते रहिए बस पेंडेमिक के टाइम में भी। और thanks for watching, peace out.